अनूप, तुमको कल सुबह आठ बजे एक जरीबी का सर्वेक्षण करना है। उस काम के लिए तुम्हें कल सुबह छह बजे निकलना होगा। सीमांकन सुबह आठ से पहले हो जाना चाहिए क्योंकि उसके बाद कंस्ट्रक्शन का काम शुरू करना है।
लेकिन सर, बस सुबह सात बजे से पहले नहीं आती।
ठीक है तो ऐसी हालत में वही रुको। डेडलाइन डेडलाइन होती है। टीम, तुमको दो क्षेत्रों का माप लेना है, एक पुणे की तरफ़ और दूसरा नासिक की तरफ़।
लेकिन सर, ये तो दोनों अलग दिशाएँ हैं।
तो क्या हुआ? तुम्हारे पास पूरा दिन है। मुझे यह मत कहना कि तुम एक दिन में दो पॉइंट्स पूरे नहीं कर सकते। मैं सचमुच आलसियों से घिरा हुआ हूँ। हमेशा बहाने बनाते रहते हैं।
सर सर हम पुणे की दिशा वाले क्षेत्र का माप लेने का काम पूरा कर सके हैं। लेकिन सर सर लेकिन सर लोनावला में ना घाट पर भूस्खलन हो गया है। मुझे पता नहीं कि हम शाम से पहले नासिक पहुँच सकेंगे या नहीं।
क्या तुम लोगों के पास टॉर्चेस है?
जी सर।
तो बेहतर है कि माप लेने का काम आज ही पूरा कर दो और मैं आगे से तुम्हारी ओर से ना नहीं सुनना चाहता। समझ में आया?
हो गया काम।
क्या तुम इसे रिपोर्ट कहते हो? सभी गणनाएँ गलत है। तुम ये काम कितने दिन से कर रहे हो? तब भी तुम साधारण सी गणना नहीं कर सकते। लानत है तुम पर।
मैं थक गया हूँ यार। मेरा दिमाग सुन हो गया है। मैं कुछ सोच भी नहीं पा रहा।
हम इतनी मेहनत करते हैं और फिर भी हमें डांट पड़ती रहती है।
इस तरह के काम से क्या फ़ायदा?
दोस्तों, डेडलाइंस, काम का बोझ और दबाव, इन सभी कारणों से तनाव हो सकता है। ये सब कुछ काम का हिस्सा है। आपको इन सबसे निपटने का तरीका सीखना चाहिए। आइए देखें कैसे।